सब्सक्राइब करने वाले हैं कि पजल के दोस्तों मैंने लिए हैं और यह जो पड़ल के दोस्तों जो को सब्सक्राइब के प्री एक्जाम में देखने को मिल सकते हैं तो क्लास से जुड़ जाएए क्योंकि बहुत दोस्तों इंपोर्टेट क्लास होने वाली है ठीक है चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम क्लास को पहले कोशन से रिखेंगे पहला कुशन जो इस प्रकार से दिया गया दोस्तों एक 10 फ्लोर की बिल्डिंग है ठीक है और उसमें 10 फ इस तरह से रहा है आपको भी इसी तरह से रहा है अपर तो कंफम है और तो मैंने दोस्तों दो केस लिए अब दो केस मैंने क्यू लिए है वह आपको अभी मैं समझा दूंगा कि क्यों लिए ठीक है यूंकि दो केस लेकर करने पर questions बहुत easily हो जाता है अराम से solve हो जाता है ठीक है देखो तो यहाँ पर T का place confirm है fourth पे मैंने case one पे रख दिया और मैंने case two पे भी T को मैंने place रख दिया fourth पे ठीक है अब आगे देखते यहां से line देखोगे यह वाली कह रहा है कि three persons sleep between you and the one who lives on the floor which is adjacent to the floor on which T lives ठीक है कह रहा है क्या T के adjacent T के adjacent दोस्तों कौन है एक fifth floor है और एक third floor है यहाँ पर भी क्या होगा fifth और third floor है तो कह रहा है क्या कि T के जो adjacent floor में जो person रह रहा है और U के बीच में तीन लोग है ठीक है U के बीच में कितने लोग है तीन लोग है तो अगर हम दोस्तों हम अगर case one की बात करने तो case one में क्या होगा कि adjacent वाला fifth भी है और three भी है तो ठीक है तो हम क्या करेंगे एक बार मैंने माली है यहाँ पर कोई a person बैठा है fifth पे ठीक है a name दे दिया मैंने उस person को कहा बैठा हुआ है fifth पे बैठा हुआ है अगर हम case second की बात करेंगे second में कोगो sir आप थर्ड भी बैठाल सकते है बिल्कुल सही है मैंने third पे बैठाल दिया ठीक है किज़र आ सकता है दोस्तों यू दो जगए आ सकता है एक a के उपर और एक के नीचे आ सकता है कैसे निखूँगे one two and three तो यू कहां पर आ जाएगा यहां पर एक बार मैं students ऐसे question पर जाल आगे बढ़ते हैं आगे के लिखा हुआ है the number of persons living above you is one less than the number of person living below x ठीक है क्या कह रहा है कि u के उपर जितने person रह रहे हैं ठीक है u के उपर जितने person रह रहे हैं वो x के नीचे रहने वाले person से एक क्या है कम है अगर x के नीचे चार रह रहे हैं तो u के अब अब तीन रहेंगे अगर x के नीचे दो रह रहे हैं तो u के उपर एक रहेगा बास्वान में आ गई ठीक है अब आगे देखो लिखा है p lives immediately above y ठीक है p lives immediately above y कहने का मतलब क्या है कि p और y पी यहाँ पर और y ऐसे immediate बैठें immediately बैठें इस तरह से ठीक है न मतलब इनके बीच में कोई person नहीं बैठा है एक यह condition मिल गए हमने इसको यहाँ पर रख लिया अलग से ठीक है दोनों case में follow हो तक दी है फिल आगे लिखो लिखा है who doesn't live on an odd number floor यह दोस्तों जो हू आता है यह आता है second person के लिए यहाद रखेगा n2 हो सकता है मतलब why in 5 floor में रह सकता है ठीक है दोनों में put करके हम अभी देख लेंगे कहां कहां पर आ सकता है इसके बाद देखेगा हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं ठीक है आगे देखे क्या लिखा हुआ है s doesn't live on an even number floor s जो है वो even number पे नहीं रहता है तो s कहां पे रहेगा वो ही floor है उसके लिए भी अलग-अलग है ठीक है बाद सर्म्या गई फिर r live above v but not above q r जो है वो v के तो उपर है बट q के उपर नहीं है v doesn't live on an odd number floor v जो है वो किसी भी odd number floor पे नहीं रहता है वो even number पे रहता है अब x live above w x कहा रहा है w के उपर but not above s लेकिन s के उपर नहीं है कौन x यह जो बटाता है न बटाता है first person के लिए यह जो x है w के तो उपर है लेकिन s के उपर नहीं है अब लेका है who lives below the fourth floor जोगी कहा रहा है दोस्तो fourth floor पे रहा है बासर में आ गई अगर हम बात करें इसकी यह हाँ पर बात कर लें ठीक है अगर हम case first में बात करेंगे तो case first में s कहा रहा है 7th floor के नीचे लेकिन जैसे ही आप s के लिए line पड़ोगे s doesn't leave an even number floor s किसी भी even number पर नहीं रहता है यहां से यह चीज़ confirm हो जाएगी s जो होगा वो 7th floor के नीचे 6 पर रहेगा नहीं ठीक है न औ और आपका third पर और two पर तो नहीं आ सकता है क्योंकि क्या है यहां पर x और w की बात हो गई है ठीक है तो यहां पर एक चीज़ confirm हो जाएगी s कहां पर आजाएगा फिप्त फ्लोर पर आजाएगा ठीक है S का place कहा पर हो जाएगा 5th floor हो जाएगा और इसके हम बात कर ले यहाँ पर भी क्या हो सकता है 5th पर आ जाएगा ठीक है अब हम P of Y की बात करते P of Y P of Y क्या Y 10 पर आ सकता है नहीं आ सकता है यह cancel हो जाएगा Y 8 पर आ सकता है Case 1 की बात कर रहा हूँ पर आ सकता है बोलिए नहीं आ सकता है क्योंकि X और Y X और W नी बैट पाएंगे ठीक है यहाँ से confirm हो गया 6 तो Y का place क्या confirm हो गया 6 तो हम यहाँ पर put कर दिया यहाँ पर क्या आ जाएगा यहाँ पर 6 पर Y आ जाएगा and 7 पर P पर P आ जाएगा और कहाँ पर आ सकता है बस वो यहीं पर आ सकता है और तो कहीं आएगा नहीं इसके according हाँ इनके according मतलब यहाँ पर तो P जार हो जाएगा और Y की जार हो जाएगा यहाँ पर 9 पर 8 पर हो जाएगा ठीक है दो केस है confirm चल रहे हैं भी इसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है、 अब हम बात करती क्या है, आर की, आर लिफ अब अब वी, आर कहां पर है, वी के उपर है, ठीक है, बट नॉट अब अब क्यू, लेकिन क्यू के उपर नहीं है, कौन आर, वी डज नॉट लिव अउन और नमबर फ्लोर, तो V कहा रहता है दोस्तो, V रहता है even number floor पे, ठीक है, even number floor पे V रह रहा है, अब even number floor कहा कहा पे खाली है, case first की बात करते हैं, case first की बात करेंगे तो कहा पे खाली है, एक 8 खाली है, और एक 2 खाली है, even number ठीक है, दो खाली है, इसकी हम बात कर लें, स्कॉब बेसा 10 भी खाली है, अगर हम इसकी बात कर लें, यहां पर क्या है, 6 खाली है, और 2 खाली है, दो फ्लोर यहां पर भी खाली है, तो यहां पर हम आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं कि यहां पर पढ़ते को क्या लिखा हुआ है, कि अब यहां पर बात आती है, x live above w but not above s एक्स जो है वो w के उपर रह रह रही एक चीजे यह जाई दखेगा ठीक है? x dw के उपर रह रहा ना तो कहने का मतलब दो चीजए दो तरह से से इसकौम समझते हzing तो कहने का मतलब क्या है? x dw के उपर रहने का मतलब है यहां पर इस तरह रह सकता है देखेंगा यहां पर ठीक है कह रहा है क्या the number of persons living above you is one less than the number of persons living below x ठीक है यू के जितने उपर बंदे रह रहे हैं उतने उसमें एक x के नीचे जो person रह रहा है ठीक है उसमें क्या हो देखेंगे यू के उपर रहने वाले एक कम हो जाएंगे ठीक है एक कांतर होगा कम होगा लेकिन देखो यू के उपर कितने रह रह रहे हैं एक दो तीन तो मतलब क्या है x के नीचे कितने रहने चाहिए दो रहने चाहिए तो x कहाँ पर आएगा थर्ड पर इसके according क्या हो एक दो तीन तो x के यहाँ पर आजाएगा तो x तो यहाँ पर आजाएगा ठीक है एक चीज एक चीज देखेगा फिर से The number of persons living above you is one less than the number of persons living below x कह रहा है वो कि x के नीचे जितने person रह रहे हैं उतने क्या है u के उपर जो रहेंगे वो एक कम रहेंगे बड़ देखोगे यह case 2 में case 2 में अगर x नीचे आएगा तो case 2 में तो follow नहीं कर रहा है case 2 में तो follow नहीं कर रहा है यह हैं यहाँ पर आजएगा यह चीज़ कैनफरम हो गई ठिक है है यह चीज़ कैनफरम अगर हम देखेंगे यहाँ पर, क्योंकि U का प्लेस तो यहाँ से तो U हट गया है और A हमें परसंद मिल चुका है, कौन है, गोजो भी S है, ठीक है, हम बात करते हैं V की, तो V कहाँ पर रह सकता है, क्यूंकि R lives above V but not above Q, अगर आपने V को एर्थ पे बैठाला, तो उसके उपर क तो नहीं है, तो topmost पर हो जाएगा न, यहाँ से यह confirm है Q, जो R आपका है, topmost floor पर नहीं बैठा है, यहाँ से इसीच confirm हो गया, कि V का floor कहाँ पर हो जाएगा, 2 हो जाएगा, यह कहाँ पर आजएगा, W और आपका R कहाँ पर एर्थ पर और 10 पर कहाँ आजएगा Q, ठीक है दो यहाँ पर 8 floor की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ पर कहा रहा है कि 8 floors, जो, sorry, 8 persons, namely दिया गया है P, Q, R, S, T, U, V and W, लिविग इना, 8 story building, but it's not necessarily in the same order, ठीक है, the lowermost floor is number 1 and immediately above numbers 2 and so on, same वोही story है, वैसे ही question है, ठीक है, चली, but question तरहाँ चेंज होगा, आगे देखते हम, not more than one person live on the same floor, कह रहा है कि एक से जादा कोई person एक ही floor पर नहीं रह रहा है, ठीक है, तब अलग लग floor पर रहा है, चली, question start होता है दोस्तों, यहाँ से, दिखा क्या है, Q lives on an odd number floor below the 6th floor, but not the bottom most floor, Q जो है वो, कहां पर रहा रहा है, odd number floor पर रहा है, किसके 6th floor के नीचे, दोखो दोस्तों, 6th floor के नीचे odd number कितने हमें मिलेंगे, एक 5 मिलेगा, देन एक 3 मिलेगा, और एक 1 मिलेगा, बास समयागी, यह 3 odd number मिलेंगे, क्यों इन 3 odd number पर रहा है, लेकिन जैसा ही थोड़ा आगे बढ़ेंगे, लिखा क्या है, not bottom most floor, मतलब कि 1 नमबर फ्लोर पर नहीं रहाएगा, नमब समया गई, तो एक में मैंने क्या रखा, क्यू को मैंने रखा, एक में कित को, क्यू को, हाँ, तीन पर रखा, और एक बार मैंने कहा रख दिया, पांच पे, बास समया गई, केस फर्च मैंने कहा रखा है, तीन पर, केस टू में कहा पर रखा है, दोस्तों, पांच पर रखा ह ठीक है Q और P के बीच में कितने लोग रह रहा है दो लोग रह रहा है Who lives above Q यहां से यह चीज़ confirm हो गई Who lives above Q ठीक है जो कि क्या है Q के ऊपर है तो इसके according बात करें तो 1, 2, P कहां पे आएगा 6 पे आएगा और इसके according बात करें तो 1, 2, P कहां पे आज जाएगा दोस्तों 8 पे आज आएगा ठीक है अब कौन सा सही कौन सा गलत केस वो में आगे चलकर पता लग जाएगा देखेंगे आगे The number of floors between Q and P Is one more than The number of floors between Q and S कह रहा है क्या Q और P के बीच में जितने floor है वो एक जादा है किसके बीच में Q और S के बीच में floor तो कहने का मतलब यहां पे देखो Q और S के बीच में 2 है न तो Q और S के बीच में कित्ते होंगे एक ही तो होंगे न तो यहां से तो confirm हो गया कि S कहां पे आजाएगा number 3 पे आजाएगा ठीक है इसके according देख लो यहां पर भी क्या हो जाएगा 2 है तो S कहां पे आजाएगा यहां पर आजाएगा हाँ इतना तो रख सकते है आप तो direct रख दोगे लेकिन एक बात और है कोग सर एक बात तो और आरी न हो सर अगर first की बात कर लें तो सर S तो यहां पर भी आ सकता है 5th floor पे और S इसके according आ सकता है 7th floor पे बिल्कुल बात सही है क्योंकि यहां पर S तो कुछ अभी नहीं पता चल रहा है कि जो P है और S के नीचे बैठा या P S के उपर बैठा ऐसे तो नहीं पता ना बट यह तो बोला है न कि S क्या है ठीक है एक एक उसके एक जादा है ठीक है P और Q का जो floor बीच में है Q और S से एक जादा है दोनों condition हो सकती नहीं हो सकती बोलो case first में दो condition हो सकती case 2 में भी दोनों condition मैंने put कर दिया ध्यान से समझ दो ठीक है ना चलो आगे बढ़ जाते हैं आगे देखो क्या लिखा हुआ है NP more than number of floors between two ends अब देखो who does not live adjacent to P यहां से यहां से confirm हो दाएगा कि जो मतलब S P के पास मेरी बैटा है दोस्तों यहां से confirm हो दाएगा यहां से गलत हो जाएगा और यहां पर भी यह नहीं बैटेगा इस रहसे बैठेंगे ठीक है आगे आते हैं आप देखो there is only one person living between P and T के वल एक लूप P और T के बीच में रह रहे हैं then case first के recording बात कर लें किस first के recording कहां पर आ सकता है वो person जो T है वो कहां पर आ सकता है 8th पर पर आ सकता है और आपका 4th पर भी आ सकता है case first recording case first recording 8th पर भी आ सकता है और 4th पर भी आ सकता है क्योंकि D और P के बीच में तो एक ही लोग है ठीक है ना बात समय आ गई लेकिन जैसे ही आगे बढ़ोगे क्या लिखा हुआ है who lives immediately below V जो क्या है एक गम नीचे किसके बैठा है V के ठीक है दोस्तों तो यहां से यह confirm है तो यहां पर देखो जरा अगर हम बात करेंगे case first में तो क्या 8th पर आ सकता है नहीं आ सकता है तो यहां से यह wrong हो जाएगा तो क्यां पर आजाएगा अगर हमें V कहां पर होगा 5th पर T कहां पर आजाएगा 4th पर केस first recording तो यह हुआ इसकी हम बात करें case 2 में Case 2 में T कहां पर आ जाएगा दोस्तो 6 पर आजाएगा और V कहां पर आजाएगा 7 पर आजाएगा कि दोनों के समारे चल रहे हैं और दोनों के समारे चल रहे हैं और दोनों में चीज़ें फॉलो भी हो रही है अब आगे दिख लेते हैं अब लिखाए क्या है not more than two persons live between u and r ठीक है दो से ज़्यादा लोग u और r के बीच में नहीं रह सकते हैं who lives immediately below w जो अब यार यह कहां मैठाल सकते हैं अब यह देखो जरा ठीक है अब देखो case हम से इसकी बात करें case first की बात करें तो case first में रेखोगे कह रहा है क्या not more than two persons live between q and r दो से जाता लोग तो q और r के बीच में नहीं रह रहे हैं अब क्या case first में आप बैठा सकते हो कहीं q u और r को बोलिए क्या यहां यू बैठेगा तो आर तो नीचे आ रहा है यहां पर यू बैठा लोगे तो आर तो नीचे आ तो यहां तो बहुत जादा लोग बैठ रहे हैं तो आपका u कहां प्यास आएगा दोस्तों यहां प्यास आएगा और r कहां प्यास आएगा यहां पर देखो यू और r के वीच कितने 2 परसंतों है यहां प्यास आपको प्राक्टिस बहुत अच्छे तरीके से करिएगा देखें यहां पर क्या लिखा हुआ है कि 8 परसंस यहां पर देखो ध्यान से यहां पर क्या लिखा है 8 परसंस आई के लम और ओपी एंटी लिफ इन फोर स्टोरी बिलिंग इच फ्लोर ठीक है थो फ्लाट्स विच इस फ्लाट वन अन फ्लाट तू जिस तरह से मैंने ड्रौ किया है से मैं सही आपको ड्रौ भी करना है वहां पर एक्साम में ठीक है जैस अब किसी भी एक फ्लाट पर नहीं रह सकते हैं और फ्लाट वन इस वेस्ट और फ्लाट टू जो की फ्लाट वन है वह वेस्ट में है फ्लाट टू के जैसा कि मैंने आपको ड्रौ कर रखता है ठीक है चले कोशन पर आउते हैं कोशन क्या कह रहा है वन परसंद लिफ बट्व है दोस्तों वो क्या है एकदम सेम है यह तो फ्लाट वन होगा या तो फ्लाट टू होगा ठीक है तो कंडिशन हमारे पास यहां पर बनेगी कि सारी है एस ऐसे को सेब merk है ठीक है यह चीज़ हो है बता ही गई है चली आगे बढ़ जाते है ठोड़ा और आगे देख लेते हैं अगे देखो के लिखा हुआ है क्या कि M and P live on the same floor ठीक है M और P एक सेम फ्लोर पे रहा रहा है फ्लाट नहीं दोस्तों फ्लोर पे रहा रहा है इस तरह से ठीक है होर्जिंटल ठीक है आगे L lives immediately below P in the same flat L जो है जो L है वो P के एकदम नीचे रहा है same flat same flat में L doesn't live on the bottom most floor L क्या है bottom most floor पे नहीं रहा रहा है ठीक है K doesn't live in the same flat as O lives there is a gap of at most one floor between U sorry O and I ठीक है एक एक फ्लोर का gap है O और I के में ठीक है ना हो सकता है इसा ठीक है आगे I lives above N I क्या है दोस्तों N के ऊपर रहा है no one live on the west of K कोई भी person K के west में नहीं रह रहा है तो यहां से यह confirm है कि K कहां पे रहेगा flat one पे रहेगा ठीक है यह तो confirm हो गया and K doesn't live below O और K O के नीचे नहीं है अब हम अपना question स्टार्ट करते हैं अब कैसे करेंगे यह देखेगा अब यहां पर देखो यहां पर क्या बोल रहा है क्या one person live between N and T and both N and T flat number are same यह बोल रहा है ना देखो भी अब यहां पर हमारे पास condition क्या है किस तर N यहां पर आ सकता है T यहां पर आ सकता है N यहां पर आ सकता है T यहां पर आ सकता है यह भी बात सही है आपकी ठीक है यह चीज़ यहां पर भी है तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले हम बात कर लें तो हमने क्या किया एक बात N और D को ऐसे बैठाला इस तरह से और इस condition में क्या है इस condition में मैंने क्या किया, पहले opposite कर दिया, T और N को बैठाल दिया, जहांसे मेरी बास समझेगा, ठीक है, T और N को ऐसे बैठाल दिया, ठीक है, अब दोनों condition होंगे, लेकिन condition तो हमारे पास और थी न, और condition थी, तो क्या हो सकता है, यहांपर प्रट कर देता हूँ, इस तरह से, कि यहांपर, N और T इस तरह से बैठ सकते हैं, और यहांपर, T और N इस तरह से बैठ सकते हैं, दौनों खटते हैं फूल कर दिमेंने न, थीक है, अब एक condition और थी, एक condition और थी, तो मैं color change करेता हूँ, pen का थोड़ आपको visual दिखाई पड़ेगा, ठीक है, तो चीजे problem ने create करेंगी, यहां पर यह, अब एक चीच और थी, कि यहां पर भी condition हो सकती है, T, और N की, यहां पर भी condition हो सकती है, N, और T की, मिल्कुल समझे बात आ दीना मेरे, ठीक है, मेरी बातों के समझ मैरी मैं क्या कहना चाहरा हूँ, इस तरह से, तो चारों point से मैंने put कर दिया आपके सामने, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, तो यह, यह condition है, ऐसे ऐसे बैठ सकते हैं, कौन T और N, ठीक है न, आब आगे दिखते हैं, कह रहा हैं कि M and P live on the same floor, M and P क सकते हैं, ठीक है, और अगर हम इसकी बात कर लें, अगर T और N यहां बैठे हैं, तो M और P यहां पर आ सकते हैं, यह भी condition हमारे पास है, तो यह condition है, यह condition हारी बन रही न, ठीक, आगे देखोगे, पिर लिखा है, L lives immediately below P in the same flat, तो यह condition हमारे पास यहां से कतम हो जाएगी, कि हमारा M और P क्या है या तो 4th पे होगा या तो 3rd पे होगा या तो 2 पे होगा ठीक है न बाहसर में आ गई एक चीच और बोली जा रही है क्या कि देखोगे कि L doesn't live on the bottom most floor L जो है bottom most floor पर नहीं रह रहा है यहां से एक चीच और confirm हो गई कि M और P जो है या तो 4th पे होंगे या तो 3 पे होंगे ये चीच समझ में आ गई ठीक है अब अगर आपने 4th पे रखा तो T वाला place confirm होगा आपने अगर T पे यहां पे रखा तो ये वाला place confirm होगा तो बास हम्यादी न तो यहां से हमारे पास क्या एक clue हमें मिल गया क्या एक हमें एक चीज़ देखने को क्या मिली कि अगर हमने 4th पे रखा ठीक है तो क्या होगा इस तरह से यहां पर M O P आजाएंगे यहां पर L आ सकता है ठीक है फिर यह T और N की condition खतम हो जाएगी अगर मैंने यहां पर रखा तो इन दोनों की condition खतम हो जाएगी नव ठीक है तो हम क्या करते है एक बार हम क्या करते है यहां पर रखते है किसको M और P को M और P को मैंने इस तरह से यहां पर put कर दिया ठीक है M और P को यहां से put कर दिया और L कितर है दोस्तो लिव बिलो ठीक है एक दर नीची किसके आ रहा है पी के आ रहा है ठीक है सेम फ्लैट में आ रहा है यहां पर और L कहां पर आज आएगा यहां पर दोनों में चल रहा है ठीक है सभी में चल रहा है ना यहां से इन क्या करते है अब यह वाली कंडिशन को प m और P का फ्लाट मिल चुका है और फ्लोर भी मिल चुका है चलि आगे बढ़ते हैं यह L वाली कंटिशन होगी है आगे देखते के लिखा हुआ है कि देखो के डिखाए k doesn't live in the same flat or as o lives के जो है वो ओ के flat में अब कि यहां पर है तो यहां पर आपका इधर भी और दिया सकता है क्योंकि इसमें flat नहीं बताया है ठीक है अब फिर क्या कहा है there is a gap of at most one floor between o and i एक floor का जो at most हो सकता है gap किसके बीच में o और i के बीच में ठीक है clear है और i live live environment अब क्या कहा है और no one lives तो ना वेस्ट आफ के कोई भी person k के west पे नहीं रहा है कि का पले की आई चैहां कि आपके नहीं हो गया हुआ है कि आुदा करो टेहरे जो कितना मतवार बने दोस्तों तर्फके करेंगे को सोफ्सू आपको प्रैक्स करें दोस्तों बहुत आप चरा ह recap ऑफ है न बहुत अशा श्रस्टों मैं लिया हुआ है यह बार और इक है देंगा को कमेंट कर दीजिए हांची सर समझ में आ रही बात ठीक है ना क्लेर हो रहा है सबको तो प्लीज आप लोग एक है लोग करेगा गारी वीडियो को ज्यादा ज्यादा अपने दोस्तों सक सेर जरूर करेगा जो भी बैंकिंग की प्रप्रेशन कर रहे हैं जिनको फ्लोर और फ् इटकाट, मिल्की बार, मंच एंड पर्फ यह शिक्स चोकलेट है और यहां पर एक शीच और बोले गई है देखोगे कि इच बॉक्स है सम नमबर ओफ चोकलेट ठीक है और प्रते एक बाक्स में कुछ नमबर की चोकलेट है बनलब कि किसी में 12 है किसी में 16 है ठीक है ना क्रम में हो अलग अलग हो सकती है चले कोशन स्टार्ट करते है ठीक है यह चीज़ आपको पते होगी लोगर मोस्ट बॉक्स नमबर इस वन एंड बॉक्स अब नमबर दू यह को बॉक्स और फ्लोर का जो जो कॉंसर्प राता व सेम रहता दोस्तों ठीक है ना लोगू कंफि आपको यह केकल रहा है किवेखने के सब्सक्ते के इतनर सब्सक्राइब उनके बीच में एक एक इस एक बॉक्स जिसमें 16 चॉलिट रखी और एक बॉक्स जिसमें पैर रेख रख रखा हुआ है रखली कोई घ्र यहां पर उसने जिए बाट अच्छी बात रही जो कि उसने क्लियर कर दी थीक है तो देखो ना दो फ़्लोर ना अगर हम यहां पर बात करते यहां पर यह पर नहीं रहेगा कोई ठीक हैं तो शिंपल थी बात है फमी एक 5 पर रहा रहा हो और एक दो पर रहा होगा क्योंकि तभी दो फ्लोर आएंगे ना बस कंफर्म हो क्या या पोशन सॉल्व हो गया अपना देख लो अपने लोग दो कीस में इसलिए बनाते हैं एक बार क्या रख लो हो सोला को यहा रख लो तो बैरन वाला की तरा या नमबर टू प्या आज भाएगा इसके और नमबर सोलम हो की तरा या रख लो और लो या इचा सकते हैं आगे बढ़ जाते हैं मन्च वास प्क्स tut आप दा बॉक्स ऑफ 16 चॉकलेस ठीके ना जो मंच वाला है दोस्तों वो 16 के आप एकडम इमिरेटली आप रह रह रहा है देखो कोशन यहां कितना देखने में बड़ा लग रहा था ठीके ना और एकडम हलुआ कोशन हो गया मंच वाला इधर आजाएगा इसके कोशन हो गहां प्याज आएगा थर्ड प्याज आएगा बहुत दोस्तों इसली कोशन बन जाएगा यह वाला मैं पता दे रहा हूँ आपसे बस कोशन देखने इसे मट डरिये ठीके कोशन है पड़ोंगे बहुत आसान हो जाए बस प्याक्टिस अच्छेज करिए आगे अब यहां पर दोस्तों क्या कह रहा है यहां पर कह रहा है एक मिनट